नमस्कार दोस्तों, मैं कुंदन शर्मा आप लोगों सामने फिर से हाजिर हूँ एक नए वीडियो के साथ में। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं कि अगर आपने कोई नया प्राइवेट लिमिटेड कंपनी या पार्टनरशिप कंपनी या एलएलपी फर्म बनाया है और उस फर्म को अगर आपको startup india में अगर Registration करना है, आप लोगों को पता है कि अगर आपका फर्म startup india में Registration रहेगा तो फ्रेंड्स आप बहुत सारे सीड फंडिंग भी कर सकते हैं। इसके अलावा जो है आपको बहुत जगह पर जो है बेनिफिट दिए जाएंगे। आप बहुत सारे जो टेंडर लेते हैं तो उसमें जो है आपका ई एम डी एग्जम्पशन हो जाता है। तो startup india के जो है एक अलग ही बेनिफिट है। तो अगर आप अपने फर्म का startup india में Registration करके D P I I T number लेना चाहते हैं तो फ्रेंड्स ये वीडियो को कंप्लीट देखिए ताकि फ्रेंड्स आपको इस वीडियो की पूरी डिटेल नॉलेज मिल सके। और फ्रेंड चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस जरूर कीजिए ताकि फ्रेंड जितने भी मेरे नए नए वीडियो उसकी नोटिफिकेशन आपको समय पर मिलते रहे। और इसके अलावा अगर आप लोगों को startup india का Registration अगर हम लोगों से करवाना है तो फ्रेंड्स इसके लिए आप स्क्रीन पर देख सकते हैं नंबर दिया गया है, आप उस नंबर पर कॉल करके जो है आप हमारे सारे सर्विस का यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए बिना लेट किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले अगर आपको startup india का Registration करना है तो आपको startup india dot G O V dot in पे आना पड़ेगा। इससे पहले आपको ये जानकारी होनी चाहिए कि आपका जो फर्म है वो startup india के लिए एलिजिबल है कि नहीं है। तो ये आप कैसे जानकारी कर पाएंगे? तो फ्रेंड्स आप जब इनके ऑफिशियल वेबसाइट पे आएंगे ना तो फ्रेंड्स यहाँ पे सारे चीज़ जो है डिटेल में दिए गए हैं। आप जब रिकॉग्निशन पे जाएंगे, यहाँ पे देख रहे हैं रिकॉग्निशन लिखा हुआ है, तो यहाँ पे D P I I T recognition and benefit, तो यहाँ पे आप जो है रिकॉग्निशन एंड बेनिफिट के बारे में डिटेल जानकारी ले सकते हैं। इसके अलावा D P I I T recognition and guideline दिया हुआ है, तो आप यहाँ पे जाके जो है और भी डिटेल चेक कर सकते हैं। इसके अलावा मैंने लास्ट टाइम एक और वीडियो बनाया था startup के रिगार्डिंग, तो फ्रेंड्स आप उस वीडियो को जाके जरूर देखिए। उसमें मैंने पूरा एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया बताया कि कौन से फर्म जो है अपने आप को startup india में Registration करवा सकते हैं। तो यहाँ पे अगर आपका कोई नया कंपनी है like private limited company, LLP firm या पार्टनरशिप कंपनी, तो उसको हम लोग कैसे Registration कर सकेंगे ये हम लोग देखेंगे। तो सबसे पहले आपको इस वेबसाइट पे खुद को रजिस्टर करना पड़ेगा। रजिस्टर करने के लिए देख रहे हैं ऊपर में यहाँ पर रजिस्टर का बटन, आपको इस पर क्लिक करना पड़ेगा। जब रजिस्टर पर क्लिक कीजिएगा तो फ्रेंड्स यहाँ पे क्रिएट एन अकाउंट का आ जाएगा। तो सबसे पहले आपको अपना नाम, email ID, mobile number, password और कंफर्म पासवर्ड यहाँ पे करके जो है आपको रजिस्टर करना पड़ेगा। तो जब आप रजिस्टर के बटन पे क्लिक कीजिएगा तब जो है आपके मेल आईडी पे ओटीपी भेजा जाएगा, तो आपको उस ओटीपी को यहाँ फिल करके सबमिट के बटन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही सबमिट के बटन पे क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे आप देख पाएंगे कि आपको कॉन्ग्रेचुलेशन करके एक मैसेज आएगा, आपका अकाउंट क्रिएटेड हो गया है। तो अब जो है आपको इसमें लॉगिन करना पड़ेगा। लॉगिन करने के लिए सिंपल लॉगिन here है, आपको इस पर क्लिक करना पड़ेगा। क्लिक करने के बाद जो है आपको यहाँ पे लॉगिन करना पड़ेगा। आप याद रखें कि यहाँ पे आप जिस मेल आईडी के थ्रू Registration किए वही मेल आईडी आपका यूज़र नेम होगा और पासवर्ड तो आपको पता है कि क्या आपने क्रिएट किया है। इसके बाद जो है आपको I am not a robot पे जरूर टिक आउट कीजिएगा और इसके बाद लॉगिन के पे क्लिक कर दीजिएगा। जैसे ही आप लॉगिन करेंगे तो आप देख पाएंगे कि आप अपने प्रोफाइल में लॉगिन कर चुके हैं। ठीक है, तो इस प्रकार से पहले इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पे आपको सेलेक्ट your country आएगा तो आपका इंडिया ही रहेगा।
अब यहाँ पे जो है आपको बहुत सारे ऑप्शन दिए गए हैं कि आपको startup सेलेक्ट करना है, इंडिविजुअल है, इनक्यूबेटर है। तो आपको देखना है कि आपका फर्म किस प्रकार का, आपका startup है या आपका इंडिविजुअल फर्म है, तो जिस तरह से होंगे उसके हिसाब से आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना पड़ेगा। तो ये startup फर्म है तो मैं पहले वाले को यहाँ पे सेलेक्ट करूँगा, ठीक है। इसके बाद नीचे आएंगे, यहाँ पे नेक्स्ट स्टेप पे क्लिक करेंगे। जैसे ही नेक्स्ट स्टेप पे क्लिक करेंगे तो अब आपके पास में जो है इस प्रकार से इंटरफेस आ जाएगा, जहाँ पे आपको अपने startup का पूरा डिटेल फिल करना पड़ेगा। सबसे पहले अगर कंपनी का लोगो है तो आप यहाँ पे लगा दीजिए। तो चलिए लोगो लगा देते हैं यहाँ पे, जहाँ पे भी मैंने सेव किया है लोगो कंपनी का। तो यहाँ पूछा जाएगा कि इज़ दिस योर कंपनी और इंस्टीट्यूशन लोगो, तो यहाँ पे अगर है तभी यस कर देंगे यहाँ पे, अगर नहीं तो कोई दिक्कत नहीं, आप इसको ऑफ भी कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद जो है यहाँ पे startup का नेम लिखना पड़ेगा, जो भी startup का नाम होगा वो आप यहाँ पे लिख दीजिएगा। और यहाँ पे फंडेड या बूट स्ट्रैप है, देखिए यहाँ पे आपको फंडेड और बूट स्ट्रैप को समझना पड़ेगा क्या होता है। देखिए फंडेड का मतलब क्या होता है ना कि अगर आपका startup किसी दूसरे इन्वेस्टर के थ्रू फंड किया गया है तो वो आपको फंडेड सेलेक्ट करना पड़ेगा। बूट स्ट्रैप का मतलब क्या है कि आप अपना खुद का पैसा अगर इन्वेस्ट करके अपने startup को चला रहे हैं तो उस केस में आपका बूट स्ट्रैप्ड होगा, ठीक है ना। तो आपको देखना है किस प्रकार का है, तो मेरे केस में बूट स्ट्रैप होगा तो मैं इसको सेलेक्ट करूँगा, ठीक है। ये स्टेज पूछा जा रहा है किस तरह का स्टेज पे आपका startup है, आइडिएशन पे है, वैलिडेशन पे है, या अर्ली ट्रांजेक्शन पे है, या स्केलिंग पे है। तो ये पूरी तरह से startup है तो ये आइडिएशन ये सेलेक्ट करूँगा मैं यहाँ पे। और यहाँ पे आपको अपने startup के बारे में यहाँ पे कुछ वर्ड में लिखना पड़ेगा, आपका startup क्या करता है, क्या काम करता है, क्या उसका पोर्टफोलियो, वो सारा चीज़ आपको ब्रीफ में लिखना पड़ेगा। तो आप लिख दीजिएगा यहाँ पे। इसके बाद जो है आपको नेक्स्ट के बटन पे क्लिक करना पड़ेगा। जैसे नेक्स्ट पे क्लिक कीजिएगा अब यहाँ पे कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन टैब में आ जाएगा। तो यहाँ पे आपका ईमेल आईडी लिखा रहेगा पहले से, मोबाइल नंबर भी लिखा रहेगा। अब यहाँ पे स्टेट आपको सेलेक्ट करना है, जो भी स्टेट से बिलोंग करते हैं वो स्टेट जो है आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिएगा। मेरे जो क्लाइंट है वो उत्तराखंड के हैं तो मैं उत्तराखंड सेलेक्ट करूँगा। और यहाँ पे जो भी उनका डिस्ट्रिक्ट होगा तो उद्यम नगर है शायद उनका, उद्यम, उधम सिंह नगर, ठीक है। इसके बाद वेबसाइट हैगा तो वेबसाइट दे सकते हैं, मोबाइल ऐप लिंक भी दे सकते हैं, बट ये दोनों मैंडेटरी नहीं है। इसके बाद जो है नेक्स्ट के बटन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद जो है अब जो है आपको कैटेगरी फिल करना पड़ेगा, यानी कि आपका इंडस्ट्री किस तरह का है। तो इंडस्ट्री में जो है आपको पहले सेलेक्ट करना पड़ेगा किस प्रकार के इंडस्ट्री में आप डील कर रहे हैं, ठीक है। तो आप देख लीजिएगा अपने हिसाब से जो भी इंडस्ट्री में आप डील करेंगे वो आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है, ठीक है। इसके बाद जो है यहाँ पे सेक्टर सेलेक्ट करना है, यानी कि किस प्रकार के सेक्टर में आप काम कर रहे हैं तो वो आपको देख लेना है यहाँ पे, ठीक है। और यहाँ पे सर्विस है तो सर्विस में भी आप चेक कर लेंगे किस प्रकार के आप सर्विस देते हैं वो आपको सेलेक्ट करना है यहाँ पे। अगर उद्योग आधार होगा तो उसका नंबर यहाँ पे दे देंगे और नेचर ऑफ एंटिटी दिया हुआ है तो आप प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है या एलएलपी फर्म है या पार्टनरशिप फर्म है तो वो आपको देखना है। तो मैं यहाँ पे प्राइवेट लिमिटेड कंपनी सेलेक्ट करूंगा और उस कंपनी का यहाँ पे कंपनी आइडेंटिफिकेशन नंबर यानी कि सी I N number fill करना पड़ेगा, ठीक है। जैसे फिल कीजिएगा, सर्च कीजिएगा तो यहाँ पे आपका लीगल नेम यानी कि जो भी आपकी कंपनी का नाम होगा वो ऑटोमेटिक यहाँ पे आ जाता है, ठीक है।
इसके बाद जो है आपको नेक्स्ट के बटन पे क्लिक करना पड़ेगा। जैसे ही नेक्स्ट के बटन पे क्लिक करेंगे तो आप देख पाएंगे कि यहाँ पे आप जो है आपका लास्ट स्टेप योर इंटरेस्ट पे आ चुका है, ठीक है। तो यहाँ पे जो भी आपका इंटरेस्ट होगा वो आप सेलेक्ट कर लीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैं अदर startup में सेलेक्ट करूँगा और यहाँ पे नीचे में एक I agree to term and condition है, तो इसको मैं यहाँ पे सेलेक्ट करके सेव प्रोफाइल पे क्लिक करूँगा, ठीक है। जैसे ही सेव प्रोफाइल पे क्लिक करेंगे तो देख रहे हैं आपका जो startup का प्रोफाइल आपने जो भी इन्फॉर्मेशन दिया वो आपका सेव हो रहा है। यहाँ पे आपको थोड़ा देर वेट करना पड़ेगा, ये आपका ऑटोमेटिक जो है सेव हो जाएगा। तो देख रहे हैं यहाँ पे आपका प्रोफाइल सक्सेसफुली क्रिएटेड दिखा रहा है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे आपको और भी कुछ डिटेल ऐड करना है तो यस ऐड डिटेल पे क्लिक करके जो है आप आगे प्रोसीड कर सकते हैं। अगर नहीं करना चाहते तो no I will do later पे भी क्लिक करके आगे प्रोसीड कर सकते हैं, ठीक है। बट यहाँ पे अभी जो है मेन पोर्शन क्या आता है कि आपको DPIIT registration करना है यहाँ पे, ठीक है। तो इसके लिए सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, आपको डैशबोर्ड दिख रहा होगा, आपको डैशबोर्ड पे क्लिक करना है। जैसे डैशबोर्ड पे क्लिक करेंगे तब आपके पास इस प्रकार से इंटरफेस आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपको DPIIT रिकॉग्निशन दिख रहा होगा, तो आपको इस पर क्लिक करना पड़ेगा। अगर आपको DPIIT registration करना है तो यहाँ पे क्लिक कीजिए, तभी जो है आप पूरी तरह से startup india में रजिस्ट्रेशन करके जो है आप DPIIT नंबर ले सकेंगे। तो यहाँ पे देख रहे हैं व्यू डिटेल्स है, तो अगर आपका प्राइवेट लिमिटेड कंपनी तभी आप व्यू डिटेल पे जाके जो है आप एप्लीकेशन फॉर्म को फिल कीजिएगा। अगर आपका लिमिटेड लाइबिलिटी पार्टनरशिप फर्म है या आपका रजिस्टर्ड पार्टनरशिप फर्म है तो उस केस में फ्रेंड्स यहाँ पे आप नीचे आएंगे, यहाँ पे देख रहे हैं अप्लाई एज ए कंपनी और LLP फर्म, तो आपको यहाँ पे जाके आपको क्लिक करके अप्लाई करना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग सबसे पहले व्यू डिटेल पे जाएंगे और व्यू डिटेल पे जाने के बाद जो है यहाँ पे startup रिकॉग्निशन फॉर्म आ चुका है। यहाँ पे देख रहे हैं सबसे पहले एंटिटी डिटेल फिल करना पड़ेगा, फुल एड्रेस आपको ऑफिस का फिल करना पड़ेगा। ऐसे करके जो है आपको टोटल जो है सेवन हेड्स जो है आपको फिल करने पड़ेंगे, ठीक है। तो वन बाय वन करके जो है हम लोग सारे डिटेल को फिल करते हैं। चलिए, तो सबसे पहले एंटिटी डिटेल पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद जो है यहाँ पे आपको नेचर ऑफ एंटिटी यानी कि प्राइवेट लिमिटेड कंपनी आपका पहले से रहेगा। इंडस्ट्री आपको सेलेक्ट करना, जो भी इंडस्ट्री आपका होगा वो आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिएगा, ठीक है। इसके बाद जो है यहाँ पे सेक्टर लिखा हुआ है, तो आप जिस सेक्टर में डील करते हो आप सेक्टर यहाँ पे क्लिक करके जो है आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे कैटेगरी लिखा हुआ तो आप जो भी कैटेगरी में डील करते हैं वो कैटेगरी आपको यहाँ पे लिखना पड़ेगा। तो देख रहे हैं यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाता है, तो जो भी आपका कैटेगरी हो वो अपने हिसाब से यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। मैं यहाँ पे वन बाय वन करके जो है ऐड कर देता हूँ अपने क्लाइंट का। इसके बाद जो है यहाँ पे आएंगे और यहाँ पे इनकॉर्पोरेशन रजिस्ट्रेशन डेट देना पड़ेगा, जिस डेट में आपका कंपनी इनकॉर्पोरेट हुआ है वो आपको देना पड़ता है। और यहाँ पे पैन नंबर आपको कंपनी का देना पड़ेगा। इसके बाद जो है आपको सेव के बटन पे क्लिक कर देना है। जैसे सेव पे क्लिक कीजिएगा तो ये आपका जो ऊपर का डिटेल है पूरा सेव हो जाएगा। आपको यहाँ पर थोड़ा देर वेट करना है। देख रहे हैं यहाँ सेव हो गया। तो अब जो है आपको सेकंड वाले यानी फुल एड्रेस को आपको यहाँ पे क्लिक करके आपको फिल करना पड़ेगा। तो ऑफिस का जो भी एड्रेस होगा वो आप अपने इनकॉर्पोरेशन सर्टिफिकेट में देख लेंगे, जो भी एड्रेस होगा वो आपको पूरा एड्रेस यहाँ पे फिल कर देना है, ठीक है। इसके बाद जो है आपको सेव के बटन पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे देख रहे हैं आपका सेव हो चुका है, तो आपको जो है इसको यहाँ पे कर देना है। अब जो है आपको तीसरा डिटेल फिल करना पड़ेगा ऑथराइज रिप्रेजेंटेटिव डिटेल को, तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है और यहाँ पे जिसको भी आप ऑथराइज बनाना चाहते हैं तो उनका ही नाम आप सिर्फ लिखिएगा यहाँ पे, ठीक है। और उसका डेजिग्नेशन यानी कि वो डायरेक्टर ही होंगे तो डायरेक्टर देंगे, मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी। उसके बाद सेव के बटन पे क्लिक कर देना है। ऐसे ही सेव के बटन पे क्लिक कीजिएगा तो आपका ऑथराइज रिप्रेजेंटेटिव डिटेल भी जो है आपका सेव हो जाएगा, ठीक है। अब जो है आपको चौथा डिटेल फिल करना पड़ेगा डायरेक्टर और पार्टनर डिटेल। जितना भी डायरेक्टर और पार्टनर होगा उसका पहले सेलेक्ट करना पड़ेगा। अगर दो डायरेक्टर हैं तो आपको यहाँ पर दो सेलेक्ट करना है, अगर तीन होगा तो तीन सेलेक्ट कर लेते हैं, चार है चार, पाँच छः, ऐसे करके जितना भी होगा वो आपको सेलेक्ट करना है, ठीक है। सेलेक्ट करने के बाद जो है आपको यहाँ पे दो का आपको रो आ जाएगा। तो यहाँ पे सबसे पहले उनका डायरेक्टर आइडेंटिफिकेशन नंबर देना पड़ेगा और नेम ऑफ डायरेक्टर जो भी नाम होगा डायरेक्टर वो देंगे, जेंडर सेलेक्ट कर लेंगे, मोबाइल नंबर, पोस्टल एड्रेस और ईमेल आईडी। इस तरह करके जो है आपका दूसरा डायरेक्टर का भी डिटेल फिल करना पड़ेगा और सेव के बटन पे क्लिक करना पड़ेगा। जैसे सेव के बटन पे क्लिक करेंगे तो आपका जो भी डायरेक्टर का डिटेल है वो भी आपका यहाँ पे सेव हो जाएगा। देखिए यहाँ पे थोड़ा टाइम लेता है क्योंकि फ्रेंड्स इस वेबसाइट पे जो है थोड़ा टेक्निकल एरर आते हैं तो आपको थोड़ा देर वेट करना पड़ेगा, ठीक है। हो सकता है बहुत बार जो है आपका पेज जो है डेड हो जाए, बट आपको वहाँ पे पेशेंस रखना है, ठीक है। तो आपका डायरेक्टर वाला डिटेल जो है ऐड हो चुका है। तो अब इसको यहाँ से ऑफ करके अब जो है इन्फॉर्मेशन रिक्वायर्ड यानी कि पाँच नंबर वाले सेक्शन पे चलेंगे। तो यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट पोर्शन जो है इन्फॉर्मेशन रिक्वायर्ड वाला है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको बताना पड़ता है कितने नंबर ऑफ एम्प्लॉयज़ हैं अभी आपके, जितना भी नंबर ऑफ एम्प्लॉय होगा वो आप यहाँ पे सेलेक्ट करके बता देंगे, ठीक है। और अभी जो आपका startup है वो आइडिएशन स्टेज पे जो मैंने सेलेक्ट किया था प्रोफाइल में वो सेम ही रहेगा। अब जो है यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना पड़ेगा कि has your startup applied for any intellectual property right, यानी कि ट्रेडमार्क के लिए अगर आपने अप्लाई किया तो यस करेंगे, अगर नहीं किया तो नो पे क्लिक करेंगे, ठीक है। Is the startup creating any innovation product service process और improving an existing product service process, अगर कर रहे हैं तभी आपको यहाँ पे यस पे क्लिक करना, अदरवाइज आप नो पे ही करेंगे, ठीक है। मेरे केस में है, यानी कि मेरे क्लाइंट के केस में है, तो इसलिए मैंने यहाँ पे यस किया है, बट उनका कोई इनोवेशन नहीं है, उसमें इंप्रूवमेंट है, तो यहाँ पे हम लोग सर्विस वाले में सेलेक्ट करेंगे, ठीक है। और यहाँ पे आपका जो यहाँ पे दिया हुआ है कि is the startup creating a scalable business model with the high potential of employment, अगर करते हैं, अगर आपका startup किसी भी प्रकार का अगर high potential of employment generate कर रहा है तो फ्रेंड्स उस केस में आपको यस करना है, अदरवाइज नो पे ही रहने देना है और यहाँ पे नो ही रहेगा मेरे केस में। तो यहाँ पे आपको बताना पड़ेगा कि please submit a brief note supporting the option chosen above for innovation improvement and scalability. जो भी आपने ऊपर सेलेक्ट किया है कि आपने इंप्रूव किया है तो उसके बारे में आपको पूरा डिटेल यहाँ पे देना पड़ेगा, ठीक है। और यहाँ पे पूछा जाए क्या आपका startup फंडिंग रिसीव किया है तो ऑब्वियसली नो होगा क्योंकि मेरे केस में ऐसा कुछ भी नहीं है, ठीक है। मेरे केस बोल रहा हूँ तो यानी कि फ्रेंड्स मेरे क्लाइंट के केस में ऐसा कुछ नहीं है, इसलिए मैंने यहाँ पे नो किया है, ठीक है। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे जो ब्रीफ नोट लिखना है ना, तो इसमें आपको अपने से लिखना पड़ेगा, ये मैं नहीं बताऊंगा। रीज़न क्या है कि आपका startup क्या काम करता है, क्या किस प्रकार के प्रोडक्ट पे काम कर रहा है, क्या मैन्युफैक्चरिंग कर रहा है, वो आप ही को पता है। तो उसमें क्या इनोवेशन हो रहा है, क्या इंप्रूवमेंट हो रहा है और क्या स्केलेबिलिटी जो है आप कर रहे हैं वो आपको देना पड़ता है। तो मुझे पता है कि मेरे क्लाइंट के केस में मुझे क्या करना है, तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ। तो यहाँ पे मैंने सारी चीज़ लिख दिया है। इसके बाद जो है सेव के बटन पे क्लिक करेंगे। जैसे सेव के बटन पे क्लिक करेंगे, देख रहे हैं ये आपका पाँचवा नंबर वाला जो इन्फॉर्मेशन है ये आपका सेव हो गया। तो अब जो है हम लोग छठे वाले पे चलेंगे startup एक्टिविटी पे। तो यहाँ पे अब हम लोग ऑन करेंगे startup एक्टिविटी को। तो यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट पोर्शन startup एक्टिविटी का है, यानी कि आपका जो कंपनी है, यानी कि आपका जो startup है वो किस प्रकार की एक्टिविटी करती है उसी के बारे में ये सारे क्वेश्चन किए जाएंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे क्वेश्चन आएगा कि क्या आपका जो एंटिटी है यानी कि जो आपका startup है वो किसी भी प्रकार का कोई भी अवार्ड या रिकॉग्निशन रिसीव किया, अगर किया है तभी यस करें, अदरवाइज नो पे रहने देंगे, ठीक है। सबसे पहले जो क्वेश्चन है आपका ये है कि what is the problem the startup is solving, वो क्या प्रॉब्लम है जो कि आपका startup सॉल्व कर रहा है। सबसे पहला इसका आंसर आपको देना है, ठीक है। इसके बाद जो दूसरा क्वेश्चन है कि how does your startup propose to solve this problem, यानी कि जो भी प्रॉब्लम है उसको आपका startup जो है कैसे सॉल्व करेगा उसके बारे में जानकारी देनी है सेकंड नंबर पे, ठीक है। इसके बाद थर्ड नंबर पे आ जाएंगे। यहाँ पूछा गया है कि what is the uniqueness of your solution, जो भी आप सॉल्यूशन प्रोवाइड कर रहे हैं उसमें क्या यूनिकनेस है वो आपको बताना पड़ेगा, ठीक है। इसके बाद लास्ट क्वेश्चन है कि how does your startup generate revenue, यानी कि आपका जो भी कंपनी या फर्म या startup होगा वो किस कैसे रेवेन्यू जनरेट करेगा उसके बारे में जानकारी होनी चाहिए। तो यहाँ पे अब आप लोग क्वेश्चन होगा कि सर यहाँ पे सारे क्वेश्चन का आंसर आप ही बता दीजिए। देखिए यहाँ पे सारे क्वेश्चन का आंसर मैं आप लोगों को बताऊंगा, बट आपके कंपनी आपके फर्म के रिलेटेड जो है वो आंसर नहीं हो पाएगा, क्योंकि जो मेरे क्लाइंट है उनका एक अलग ही startup है जिनका मैं यहाँ पे आंसर लिखूंगा, ठीक है। सबसे पहले क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन समझ में आ रहा है तभी आप उसका आंसर कर पाएंगे, क्योंकि आपकी कंपनी है, आप अपनी कंपनी में किस प्रकार की एक्टिविटी करते हैं, किस प्रकार का काम करते हैं, तो आपको जानकारी होगी आपका जो कंपनी है किस प्रकार के प्रॉब्लम को सॉल्व कर रहा है। तो अगर आपको अपने startup के बारे में पूरा ट्रांसपेरेंसी, तभी जो है आप ये सारे क्वेश्चन का आंसर कर पाएंगे। तो आप इस बात का ध्यान रखिएगा। तो चलिए मैं यहाँ पे वन बाय वन करके सारे क्वेश्चन का आंसर लिख देता हूँ। तो यहाँ पे मैंने सारे क्वेश्चन का आंसर मैंने कर दिया है और यहाँ पे अब जो है मैं सेव के बटन पे क्लिक करूँगा। जैसे सेव के बटन पे क्लिक करेंगे, देख रहे हैं ये जो है मेरा startup एक्टिविटी वाला जो पोर्शन है वो मेरा पूरा फिल हो गया। मैं इसको अब यहाँ पे सेवन नंबर पे जाऊँगा, सेल्फ सर्टिफिकेशन पे। तो सेल्फ सर्टिफिकेशन पे क्लिक करेंगे। सबसे पहले आपको इनकॉर्पोरेशन सर्टिफिकेट जो है आपको यहाँ पे अपलोड करना पड़ेगा, अपलोड कर दीजिए। इसके बाद जो है आपको ऑथराइजेशन लेटर अपलोड करना पड़ेगा। देखिए ऑथराइजेशन लेटर कैसे होगा, इसका फॉर्मेट यहाँ पे दिया हुआ है, ठीक है। आप लोग इसको क्लिक करके जो है फॉर्मेट को चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ। देख रहे हैं मैंने अपने क्लाइंट को ये फॉर्मेट भेजा था साइन करने के लिए, यही है जो है आपका ऑथराइजेशन लेटर का फॉर्मेट। इसी प्रकार से जो है आपको भी बनाना पड़ेगा और याद रखें कि इसके साथ जो है आपको आधार कार्ड अटैच करना पड़ेगा, ठीक है। इस बात का आप ध्यान रखें। तो आधार कार्ड जरूर अटैच कीजिए। तो यहाँ पे मैं इसको अपलोड कर देता हूँ।
इसके बाद जो है यहाँ पे अगर आपको कोई दूसरा डिटेल ऐड करना है तो ऐड मोर करके आप कर सकते हैं, बट मैं यहाँ पे दो ही डॉक्यूमेंट्स अपलोड करूँगा। इसके बाद जो है यहाँ पे सारे में जो है आपको टिक आउट कर देना है, ठीक है। सारे में आपको क्या करना है, टिक आउट कर देना है। इस बात का ध्यान रखिए और रीड कर लीजिएगा। मैं तो पूरा रीड कर चुका हूँ, मैं तो कंटिन्यूस अप्लाई करते रहता हूँ हर एक बार, तो इसलिए मुझे ये आदत है। तो आप लोग एक बार रीड जरूर कीजिए, इसके बाद ही जो है आप इसमें टिक आउट करें, ठीक है ना। इसके बाद नीचे आ जाएंगे और ये लास्ट वाला सेक्शन में आपको टिक आउट करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे अब जो है आपको सेव के बटन पे क्लिक करना पड़ेगा। जैसे सेव करेंगे फ्रेंड्स आपका ये सेवन नंबर वाला भी सेक्शन कंप्लीट हो गया। अब जो है आपको नीचे आना है और ये बॉक्स में टिक आउट करके यहाँ पे सबमिट के बटन पे क्लिक कर देंगे। जैसे सबमिट पे क्लिक कीजिएगा तो आप देख पाएंगे यहाँ पे आपका फॉर्म सबमिट हो गया है, ठीक है। देखिए thank you your form has been submitted. अब जो है आपको ओके के बटन पे क्लिक कर देना, यानी फ्रेंड्स आपने जो भी एप्लीकेशन किया था startup का वो आपका सबमिट हो गया। तो अब जो है मैं आपको दिखाऊंगा कि ये जब अप्रूव हो जाता है तो आपका जो DPIIT certificate है वो किस प्रकार से दिखेगा, ठीक है। तो यहाँ पे हार्डली दो से तीन दिन में जो है मेरा ये startup Certificate अप्रूव हो जाएगा। फ्रेंड्स ये मैं ऑन कैमरा बोल रहा हूँ, अगर आप लोग हमसे startup Certificate बनाते हैं तो हम लोग मैक्स टू मैक्स जो है सेवन डेज का वर्किंग टाइम्स लेते हैं। आप लोगों को सेवन डेज के अंदर जो है हम लोग startup Certificate आप लोगों को प्रोवाइड कर देते हैं। तो यहाँ पे हार्डली मैं दो से तीन दिन लूँगा इसको अप्रूवल करवाने में, ठीक है। मैं इस वीडियो को कंटिन्यू करूँगा और मैं डाउनलोड करके दिखाऊंगा कि आपका जो Startup Certificate आता है तो उसको आप कहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको दिखा दूँ कि यहाँ पे डैशबोर्ड पे जाएंगे आप और यहाँ पे अगेन जो है आपको DPIIT रिकॉग्निशन दिखेगा, क्लिक करना। जैसे क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे आपका जो कंपनी नेम है वो सबमिट हो गया यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे जब व्यू डिटेल पे जाएंगे तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कि यहाँ पे थोड़ा देर वेट करना, आपको दिखाऊंगा मैं क्या आ रहा है, ठीक है। तो आप देख सकते हैं क्या लिखा हुआ, the form is already submitted करके आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे जब अप्रूव हो जाता है तब क्या आएगा वो मैं आपको दिखाने वाला हूँ। तो ये वीडियो में जो है दो से तीन दिन बाद कंटिन्यू करूँगा और उसी में दिखाऊंगा कि आप Startup Certificate कहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, तो आप लोगों को पता होगा कि मैंने Startup Certificate के लिए अप्लाई किया था सत्रह जनवरी दो हज़ार तेईस को। आज का जो दिन है बीस जनवरी दो हज़ार तेईस है और जो भी मैंने startup के लिए अप्लाई किया था वो अप्रूव हो गया है। तो अब मैं आपको दिखाने वाला हूं कि अप्रूव होने के बाद जो है आप सर्टिफिकेट कहां से डाउनलोड कर सकते हैं। तो जब आप फॉर्म के अंदर एंटर करेंगे तो आपका किस प्रकार से शो होगा। तो सबसे पहले आपको इसी इंटरफेस पे आना है और यहाँ व्यू डिटेल है, आपको इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपका इस प्रकार से आ जाएगा। तो आपको यहाँ पर थोड़ा देर वेट करना है। आप देखिए किस प्रकार से यहाँ पे आपको पॉपअप देखने को मिलता है, ठीक है। तो लास्ट टाइम तो आपको देखने को मिला था कि the form has already submitted, तो देख रहे हैं अब क्या लिख रहा है, the form is already approve, यानी कि फ्रेंड्स अब जो है आपका फॉर्म अप्रूव हो गया है। तो अब सबसे मेन क्वेश्चन कि सर सर्टिफिकेट कहाँ से डाउनलोड करेंगे। देखिए आप वापस इस पर आएंगे और जब नीचे आएंगे ना तो स्टेटस देखिएगा, चेक कीजिए क्या लिखा हुआ है, अप्रूव लिखेगा और यहाँ पे रीज़न फॉर स्टेटस जो है यहाँ पे बताया गया है। और सर्टिफिकेट कहाँ से डाउनलोड करेंगे, नीचे आएंगे सर्टिफिकेट के सेक्शन में, यहाँ व्यू सर्टिफिकेट आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे क्लिक करेंगे देख रहे हैं यहाँ पे आपका सर्टिफिकेट आ चुका है और यहाँ पे जो है आपको सर्टिफिकेट नंबर भी मिल गया है, ठीक है। ये जो है 10 साल के लिए वैलिड होता है। मैं फिर से बता दूँ फ्रेंड्स, ये जो है आपका 10 साल के लिए वैलिड होता है, ठीक है। अगर आप 10 साल के अंदर 100 करोड़ के टर्नओवर के अगर क्रॉस कर लेते हैं तो फ्रेंड्स आपका जो ये सर्टिफिकेट ऑफ रिकॉग्निशन है ये आपका इनवैलिड हो जाएगा। आप इस बात का ध्यान रखें। इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं और बेनिफिट्स है। अगर आप लोगों को नहीं जानकारी होगा तो मेरा लास्ट वीडियो भी देख सकते हैं। इसके अलावा मैं एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगा 2023 में अलग से बनाऊंगा, क्योंकि फ्रेंड्स अभी कुछ कुछ नए नए अपडेट्स आए हैं तो उसके लिए आप लोग वेट कीजिए, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स कि आप लोगों को इस वीडियो के माध्यम से पूरी जानकारी मिल गई होगी कि अगर आपको अपने फर्म के लिए startup india का सर्टिफिकेट चाहिए, यानी कि DPIIT का अगर सर्टिफिकेट चाहिए तो फ्रेंड्स आप इसके लिए ऑनलाइन कैसे अप्लाई कर सकते हैं और आप startup india का सर्टिफिकेट कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। इस वीडियो के रिगार्डिंग कोई भी क्वेश्चन हो वीडियो कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट कीजिए। और आप हमारे सर्विस का यूज़ करना चाहते हैं तो स्क्रीन पे देख सकते हैं कि नंबर दिया हुआ है, आप स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे कॉल करके जो है आप हमारे सारे सर्विस का यूज़ कर सकते हैं। और चैनल पे नए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। बस आज के लिए इतना ही इस वीडियो में। धन्यवाद, जय हिंद।